नमस्कार दोस्तों, सभी पेंशन धारकों और केंद्रीय कर्मचारियों का मैं एक बार फिर से आपके अपने पसंदीदा यूट्यूब न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत करती हूं। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने OROP स्कीम के अमल पर केंद्र सरकार की दलील को स्वीकारा था और तीन महीने का अतिरिक्त समय, एक्सटेंडेड टाइम पीरियड हमारी सरकार ने जो वहाँ पर एक तरह से मनमानी की थी, कोर्ट अवमानना के बाद भी सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को तीन महीने का अतिरिक्त समय दिया था पेंशन रिवीजन के लिए। इसी पर हम बात करेंगे, तो वीडियो में बिना स्किप करे एंड तक जरूर बने रहें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से दबा लें, जिससे आपको आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर ही प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के सीधा हम अपडेट पर आते हैं। आप सभी जानते हैं कि जो एक्सटेंडेड टाइम पीरियड दिया गया था, यानी कि जो स्कीम, जो one rank one pension scheme जो यहाँ पर आप मेंशन देख रहे हैं, ये असल में है O R O P two revision. इसके लिए केंद्र सरकार को 15 दिसंबर तक का समय दे दिया गया था। सरकार ने कोर्ट से इस स्कीम पर अमल लाने के लिए अतिरिक्त समय मांगा था, टाइम एक्सटेंड करवा के मांगा था, क्योंकि पहले जो सुप्रीम कोर्ट ने समय दे रखा था उस समय में जो है पेंशन रिवाइज करने में असमर्थ रही हमारी केंद्र सरकार। लेकिन अब जो मुद्दा ये है कि अब आप सभी जानते हैं आज 8 दिसंबर है, अब 15 दिसंबर का समय कितना नज़दीक है आप खुद भी कैलकुलेट कर सकते हैं, एक वीक भी नहीं बचा है। लेकिन अभी तक सरकार की इस मामले में क्या प्रतिक्रिया है वो भी आप सभी जानते ही हैं भली भांति, क्योंकि अभी तक भी कोई भी अपडेट काम को लेकर या फिर क्या कुछ उनका प्रोसीजर रहा, कितना कार्य हुआ, कितना रहा, कोई भी ऑफिशियली अपडेट अभी तक हमारे पेंशन धारकों के पास नहीं है। लेकिन इस बार जो है हमारे पेंशन धारक वो भी अलर्ट हो रहे हैं, क्योंकि पिछली बार ये नहीं पता था कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लीगली तरीके से किस प्रकार से फाइल कर सकते हैं, क्योंकि जब तक पेंशन धारकों की जो एकजुटता हुई, ए, एक मत हुआ उनका कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट फाइल किया जाए, तब तक जो है सुप्रीम कोर्ट में पहले ही टाइम एक्सटेंशन की अपील दायर की जा चुकी थी, जिसके अंतर्गत आप टाइम एक्सटेंशन की जो अपील ही उसके कैंसलेशन या फिर अप्रूवल से पहले किसी भी तरह का कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट चार्ज नहीं कर सकते थे। लेकिन इस बार इसी चीज़ से सबक लेते हुए यहाँ पर हमारे पेंशन धारक एक्टिव हैं, अलर्ट हैं और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के लिए पहले ही रणनीति बना ली गई है, क्योंकि झूठे दिलासे देने से यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला है। क्योंकि आप भी जानते हैं कि अभी तक यानी कि जो पूरी प्रोसेस है लगभग लगभग नौ महीने पूरे होने के हैं, तो अभी तक जो कार्य नहीं हुआ तो वो एक आने वाले एक वीक में किस प्रकार से केंद्र सरकार उसे पूरा कर पाएगी। हालांकि ये हमारे पेंशन धारकों के लिए अच्छी गुड न्यूज़ ही होगी अगर वो कर पाते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई उम्मीद नज़र नहीं आ रही है। लेकिन देखने की बात यहाँ पर ये रहेगी कि अब केंद्र सरकार अपने बचाव के लिए क्या दलीलें पेश करेगी, क्योंकि जब टाइम एक्सटेंशन दिया गया था, एक्सटेंशन टाइम पीरियड, उसी समय सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कर दिया था कि अगर इस बार भी आप एक्सटेंडेड टाइम पीरियड के अंदर अंदर पेंशन रिवाइज करने में असमर्थ रहते हैं तो आपको एक्सटेंडेड टाइम पीरियड का 8.5 परसेंट अलग से अब हमारे पेंशन धारकों को देना होगा। तो ये बहुत ही गंभीर विषय अब इसलिए बन गया है क्योंकि अब केंद्र सरकार इस जो इस टाइम पीरियड है यानी 15 दिसंबर से पहले पहले अगर नहीं कर पाती है तो ये एक्सटेंडेड टाइम पीरियड का अलग से ब्याज भी केंद्र सरकार को देना पड़ेगा। तो ये केंद्र सरकार पर ही भारी पड़ने वाला है। लेकिन हमारे पेंशन धारकों के साथ इस प्रकार का जो व्यवहार किया जा रहा है वो आखिर क्यों और उसका जवाब कौन देगा, ये बहुत ही बड़ा जो सवाल बन गया है क्योंकि 15 दिसंबर तक का ही समय दिया गया था और 15 दिसंबर अब काफ़ी नज़दीक आ रही है। तो हमारे पेंशन धारक एक्टिव हो गए हैं, अलर्ट हो गए हैं कि क्या दलील आखिर इस बार केंद्र सरकार की रहेगी या फिर क्या सच में ही हमारे जो केंद्र सरकार है वो जान पूछकर हम कह सकते हैं कि जानबूझकर ही क्यों नहीं वो दे रहे हैं या फिर 2024 के इलेक्शन तक इसको खींचे जाने की प्रोसेस में वो लग गए हैं कि 2024 के इलेक्शंस में वो O R O P two revision को फंसाना चाहते हैं। तो दोस्तों, हालांकि अभी तक इसे लेकर कोई ऑफिशियली अपडेट हमारे पास नहीं है, तो इसीलिए हम अभी किसी भी डिसीजन पर नहीं जा सकते। और जहाँ तक बात कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की है तो वो भी 15 दिसंबर के बाद ही फाइल किया जा सकता है, क्योंकि तब तक वेट करना होगा और हो भी सकता है कि आपके लिए कुछ अच्छी गुड न्यूज़ इस, इस टाइम पीरियड के बीच निकल कर आए। लेकिन जैसे ही कोई भी ऑफिशियली अपडेट इस पर आती है हम आपके साथ जुड़ेंगे, शेयर करेंगे। तब तक के लिए हमारे जो सभी पेंशन धारक O R O P two veterans हैं उन सभी को जय हिंद, जय भारत।